यूनिट्स एंड मेजरमेंट और इसको डिस्कस करते करते हम एकदम धीरे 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 आगे बढ़ रहे हैं और अब तक हम बस इतना डिस्कस कर चुके हैं कि मेजरमेंट मतलब क्या होता है। क्या है मेजरमेंट मतलब? Simple, measurement is the process of comparison. लेकिन कंपैरिजन करने के लिए लगते हैं हमारे पास रेफरेंस स्टैंडर्ड, तो वो रेफरेंस स्टैंडर्ड भी हम बना के रखते हैं। तो जो रेफरेंस स्टैंडर्ड मेजरमेंट के लिए हम यूज करते हैं उनको बोला जाता है यूनिट्स। और इस तरह से इस टॉपिक में हमें यूनिट्स एंड मेजरमेंट के अबाउट आइडिया लेना था। उसके लिए हमने आगे बढ़ के देखा कि हम फिजिक्स पढ़ने वाले हैं, मतलब हम नेचर, हमारी सराउंडिंग पढ़ने वाले हैं। तो सराउंडिंग में हमारे जो कुछ भी प्रेजेंट है जिनके साथ हमें इंटरेक्ट करना है हमारे फिजिक्स में, उसको हमने बोला था फिजिकल क्वांटिटी। फिर ऐसी different physical quantity as per requirement हम बनाते गए। हर एक फिजिकल क्वांटिटी के जैसे जैसे रिक्वायरमेंट थी वैसे वैसे हम यूनिट डिराइव करते गए। तो फिजिकल क्वांटिटीज बनी, उनके यूनिट भी डिराइव होते गए। ऐसे आगे बढ़ते बढ़ते क्या हुआ कि बाद में कार्ल फ्रेडरिक गॉस आ गया और उसने बोला कि हर एक कंट्री को क्या करना चाहिए, खुद की अपनी यूनिट सिस्टम बनानी चाहिए। एंड उस यूनिट सिस्टम को बनाने के लिए उसने बोला था कि लेंथ, मास, टाइम ऐसी तीन क्वांटिटी को बेस क्वांटिटी बनाओ और उनके यूनिट को यूनिट सिस्टम बना दो। फिर हमारे पास तीन सिस्टम ऑफ यूनिट्स बन गई, पहले एफपीएस, दूसरी एमकेएस, तीसरी सीजीएस। तीनों सिस्टम बन रही थी, पूरा मतलब हर एक कंट्री खुद की एक सिस्टम बना रहा था, एकदम आनंद से रह रहा था, एंजॉय कर रहा था, किसी को कोई मतलब गम नहीं था, पछतावा नहीं था, एकदम अच्छे से सब चीजें चल रही थी। लेकिन आगे जाके क्या हुआ, हमारे हिटलर बाबा आ गए और उन्होंने सेकंड वर्ल्ड वॉर शुरू कर दिया, बंकर में चले जाके सुसाइड भी कर लिया। और सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद यूनो के सामने मतलब एक बेहतरीन मतलब एक आइडिया आ गया कि अगर एक कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर डिपेंड रहेगी तो यहाँ पे इन दोनों के जो झगड़े हैं वो इंडिया ने कोई सिस्टम खुद की नहीं बनाई थी बेटा, हम जो थी यूके वालों की सिस्टम फॉलो कर रहे थे। हम इतने डेवलप थोड़ी थे, हम परेशान थे अंग्रेजों से, है ना। हम क्या करते थे, फ्रीडम के लिए फाइट करते थे, आंदोलन करते थे, इधर भागते थे उधर भागते थे, अंग्रेजों के साथ लड़ते थे, ठीक है ना। इसलिए हमने कोई सिस्टम नहीं बनाई थी, हम यूके वालों की सिस्टम आज तक फॉलो कर रहे हैं, है ना। फुट में लेंथ मेजर करते, पाउंड नहीं बस केजी यूज करना शुरू कर दिया है, मतलब ऐसे मिक्स सिस्टम हमारी डेवलप हो रही है। चलो, तो उसके बाद में हमने देखा कि 1945 के बाद में जो ग्लोबलाइजेशन हुआ था, उस ग्लोबलाइजेशन में इंटरनेशनल ट्रेड के लिए बहुत प्रॉब्लम आ रहा था। कैसे, with the help of example मैंने एक्सप्लेन किया था। उस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए फिर यूनो, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया, वेट एंड मेजर कमेटी को बोल दिया कि पूरी दुनिया के लिए एक सिस्टम ऑफ यूनिट लेके आओ। एंड वो 1971 में एकदम पूरा रेडी होके हमारे सामने एक सिस्टम लेके आते हैं, जिसको हमने बोला S I S I S I.
एसआई की इंग्लिश में मीनिंग मीनिंग है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स, लेकिन अपन उसको एसआई बोलते हैं। एसआई क्यों? क्योंकि system the international of units ऐसा पहला वर्ड उस सिस्टम के लिए यूज किया था जो फ्रेंच लैंग्वेज में है, तो एब्रीवेशन लेते टाइम उस वर्ड से लिए उसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन होता है एसआई सिस्टम। फिर एसआई ने हमें जो एक्सप्लेन किया था कि फिजिक्स को कैसे पढ़ेंगे, साइंस को कैसे पढ़ेंगे, वो बातें बस अपन यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। जिसमें से हमने पहला पॉइंट देखा था कि अकॉर्डिंग टू एसआई जितनी भी क्वांटिटी हम फिजिक्स में पढ़ेंगे, यानी जितनी भी फिजिक्स क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटीज रहेगी, we have to categorize it into two parts. First one fundamental quantities and second one derived quantities. तो फंडामेंटल क्वांटिटीज को हम कल इंट्रोड्यूस कर चुके हैं। फंडामेंटल मतलब, फंडामेंटल मतलब, फंडामेंटल मतलब, चलो बोलो कम ऑन फास्ट, क्या थी फंडामेंटल क्वांटिटीज? हम्म, फंडामेंटल क्वांटिटीज मतलब एकदम बेसिक क्वांटिटी, भारी क्वांटिटीज, जिनके ऊपर पूरे फिजिक्स की रिमेनिंग क्वांटिटीज हमारी डिपेंड रहने वाली है, खड़ी रहने वाली है, ठीक है। तो फंडामेंटल क्वांटिटी मतलब क्या है? The physical quantities, yes, which do not depends upon any other quantity for its measurement, जिसकी मेजरमेंट अपन डायरेक्ट ले सकते हैं, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करती है। करेक्ट है, वेरी गुड, सब लोगों को याद है, उसको बहुत बार हमने रिवाइज भी किया था, क्योंकि इसके बाद हमारा लेक्चर का मतलब इसी तरह का व्यू रहेगा, जो थ्योरी रहेगी, जो फॉर्मूले रहेंगे, मैक्सिमम पार्ट हमें लेक्चर में ही कंप्लीट करना है, और लेक्चर का टाइम छोड़ के जो भी टाइम मिलता है वो हम SBT and related question solve करने के लिए यूटिलाइज करने वाले हैं, ठीक है। तो चलो, तो हमने देखा था फंडामेंटल क्वांटिटी मतलब the physical quantities which do not depends upon any other quantity for its measurement. और ऐसी कितनी फंडामेंटल क्वांटिटी हमें एसआई ने दी है? ऐसी टोटल सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज है। कौन सी कौन सी थी? चलो बोले मेरे साथ में, length, mass, time, temperature, electric current, amount of substance, luminous intensity, amount of substance. नहीं, ये डबल हो गया, ठीक है, ज्यादा फॉर्म में आने के बाद हो जाता है कभी कभी। चलो सब लोग मेरे साथ में बोलेंगे, अपने अपने घर में बोलेंगे। कौन से कौन सी fundamental quantities? Length, mass, time, temperature, electric current, amount of substance, luminous intensity, खत्म। टोटल सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज है। First one length, mass, time, temperature, electric current, amount of substance, luminous intensity. झोपेत पण हेच आठवलं पाहिजे, length, mass, time, temperature, electric current, amount of substance, luminous intensity, क्योंकि आगे का जो हमारा फिजिक्स का डिस्कशन चलने वाला है वो सेवन क्वांटिटी एंड इनके आसपास ही चलने वाला है, ठीक है। तो ये सारी क्वांटिटी कल भी मैंने बोर्ड पे लिखी थी, आज भी बोर्ड पे लिख रहा हूं। One two three four five six seven, क्योंकि एक बार इस टॉपिक से आगे बढ़ेंगे तो हमें फिर से टाइम नहीं मिलने वाला। एक्सलेंट, I am getting एकदम proper answers here. Who is this? Gaurav, excellent, very good बेटा, ठीक है। चलो उसके बाद में गौरव ने डिफेंड भी अच्छे से किया था, एक्सलेंट, वेरी गुड। कोमल का भी आंसर है, ओके, यस, करेक्ट है, सबके आंसर करेक्ट है। चलो मैं लिखता हूं, मेरे साथ पॉसिबल है तो बोलो, घर में भी घर वालों को भी लगेगा कि आप पढ़ रहे हो, है ना। Length, mass, time, temperature, electric current, amount of substance and luminous intensity. ये इतनी बार क्यों मैं प्रोनाउंस कर रहा हूं, ले भारी वाटते कि मला प्रोनाउंस करू राहिला है ना, भारी तो वाटता वो अलग पार्ट है, लेकिन इतना इनका इंपॉर्टेंस ही इतना है बेटा, इतनी भयानक इंपॉर्टेंट है कि फिजिक्स में आगे जो कुछ भी चलने वाला है दो साल तक वो सारा का सारा इसी क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड रहने वाला है। इसलिए इनके बारे में जितना क्लियरेंस आता है वो एकदम अच्छे से क्लियर करो। और उसमें मैंने बोला है कि ये दो क्वांटिटी के ऊपर हमें ध्यान ही नहीं देना है। Amount of substance, luminous intensity हमें डिस्कस ही नहीं करनी है, ठीक है ना, वो बस दी है यहाँ पे फंडामेंटल क्वांटिटीज बोल के, इसलिए मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, ठीक है। चलो तो कौन सी कौन सी होगी फंडामेंटल क्वांटिटी एक बार चेक करो। Length, mass, time, temperature, electric current, amount of substance, luminous intensity हो गया। फिर कल के लेक्चर में मैंने ये डिस्कशन स्टार्ट किया था कि हमने क्या किया है, हमने मतलब आपने और हमने नहीं, एसआई वालों ने, ठीक है, एसआई वालों ने मतलब वेट एंड मेजर कमेटी वालों ने, कि ये सारे फंडामेंटल क्वांटिटी के रेफरेंस स्टैंडर्ड बना के रखे हैं। और ये रेफरेंस स्टैंडर्ड इन्होंने बना के रखे हैं जिनको अपन यूनिट्स बोलते हैं, जैसे लेंथ का यूनिट मीटर, मास का यूनिट किलोग्राम, टाइम का यूनिट सेकंड, टेम्परेचर का यूनिट केल्विन, इलेक्ट्रिक करंट का unit ampere, amount of substance का यूनिट मोल, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का meaning candela, CD. Great, very good, correct answers. तो ये सारी फंडामेंटल क्वांटिटी हो गई, ये उनके यूनिट्स हो गए। अब इसके साथ में एडिशनल एक कॉलम मैं लेके आ रहा हूं जो हमें टॉपिक की सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, जिससे रिलेटेड सारी एसबीटीज कल के बाद में आने वाली है। एंड फाइनल एग्जाम में एक क्वेश्चन, जेई हो, सीईटी हो, नीट हो, बिट्स की एंट्रेंस हो, वीआईटी की एंट्रेंस हो, कोई भी एग्जाम हो, एनडीए हो, केवीपीवाई हो, एक क्वेश्चन ये डायमेंशन रिलेटेड आता ही आता है। और उस डायमेंशन रिलेटेड डेटा जो है एकदम सिंपल होता है। उसमें हम क्या करते हैं, बस ये फंडामेंटल क्वांटिटी को सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब लेंथ को हर बार पूरा नहीं लिखेंगे, L E N G T H, कभी कभी स्पेलिंग भी भूल सकते हैं, इसलिए हम क्या करते हैं, लेंथ को हर बार डिनोट करेंगे ओनली बाय एल, मास होगा बाय डिनोटेड एम, टाइम है तो टी, टेम्परेचर का के होगा, कभी कभी एखादे आगाऊ पब्लिकेशन वाले उसको थीटा भी बोल सकते हैं, थीटा गलत नहीं है, कर सकते हैं यूज, तो दोनों भी करेक्ट है। उसके बाद में इलेक्ट्रिक करंट है, इसको भी आई या फिर ए दोनों भी चलता है, ठीक है। एंड यही पांच क्वांटिटी से रिलेटेड हमारा बेसिक डिस्कशन होने वाला है, इसलिए ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन हम यूज करने वाले हैं इस टर्म को पढ़ते टाइम। अभी ये है क्या, मैंने इसको इंट्रोड्यूस भी नहीं किया है तो इसके ऊपर थिंक भी मत करो, बस इतना याद कर लो कि जब हम डायमेंशंस पढ़ेंगे तब ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन मुझे रिक्वायर्ड है। जब हम डायमेंशंस पढ़ेंगे तब मुझे ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन रिक्वायर्ड है। लेंथ का मतलब एल, मास का मतलब यम, टाइम का मतलब टी, टेम्परेचर का के एंड इलेक्ट्रिक करंट का आई या फिर ए ले सकते हो, ठीक है। तो ये बन गई, ये बन गई फंडामेंटल क्वांटिटीज, ये बन गए फंडामेंटल क्वांटिटी के फंडामेंटल यूनिट्स, और ये बन गए फंडामेंटल क्वांटिटीज के सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन। और इसके साथ में कल मैंने जो डिस्कशन स्टार्ट किया था उसके ऊपर मुझे आना है। बिफोर that इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन हम बाद में नहीं लिखेंगे। ओके, हो गया, चलो। तो कल मैंने यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट किया था कि बेसिकली क्या है, देखो हमें लेंथ मेजर करनी है, फिर वो लेंथ मेरे स्लीव की लेंथ है या फिर औरंगाबाद टू पुणे का डिस्टेंस है या फिर अर्थ एंड सन के बिटवीन का डिस्टेंस है। ये डिस्टेंस यानी लेंथ है और ये लेंथ मेजर करने के लिए हमारे पास अगर वन मीटर है, समझ में आ रहा है ना, अगर वन मीटर ये लेंथ का यूनिट अगर हमारे पास है, ये रेफरेंस स्टैंडर्ड अगर हमारे पास है, तो हम कंपेयर करके बाकी की लेंथ की मेजरमेंट ले सकते हैं। अगर मेरे पास वन मीटर ही नहीं होगा तो मैं ten metre, one kilometre, ten kilometre, ten thousand kilometre, three lakh kilometre, ये जो नंबर है इनकी जो मतलब मीनिंग होगी वो यूजलेस होगी, कुछ काम के ही नहीं होंगे। हमें वन मीटर ही मालूम नहीं तो उसके आगे का पार्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे। इसलिए वन मीटर is एकदम इंपॉर्टेंट है, मस्ट है, नेसेसरी है हर एक टाइप के मेजरमेंट करने के लिए। अगर हमारे पास पहले से यूनिट है, रेफरेंस स्टैंडर्ड है, वन मीटर है, तभी अपन लेंथ की मेजरमेंट कर सकते हैं। एंड कल के लेक्चर में मैंने इंट्रोड्यूस किया था कि ये एसआई वालों ने जो है इतने साल क्या किया, टाइम पास नहीं किया, बहुत एफर्ट्स लिए और एफर्ट्स लेने के बाद उन्होंने बोला है कि वन मीटर मतलब क्या होता है, वन मीटर होता है distance travelled by the light in the time interval of इतना टाइम इंटरवल। लाइट जब भी वैक्यूम में से ट्रैवल करेगी तो उसको ट्रैवल करने के लिए हम इतना टाइम देंगे, ये वन अपॉन है, हाँ? इतने टाइम में जो भी डिस्टेंस ट्रैवल होगा उस डिस्टेंस को हम बोलने वाले हैं एज ए वन मीटर। ये प्रैक्टिकली कैलकुलेट करने की इंस्ट्रूमेंट हमारे पास पेरिस में लैब में है, हम हर साल कैलकुलेट करते हैं। एंड जैसे कल मैंने बोला था वहां पे हर एक कंट्री के वेट एंड मेजर कमेटी के मेंबर जाते हैं, फिर अपने कंट्री को वन मीटर देते हैं, फिर central state, state to tehsil, district, district to tehsil, and वहां पे कैलिब्रेशन ऑफिसर आके चेक करते हैं कि जो यूनिवर्सली डिसाइडेड था एंड जो औरंगाबाद के किसी कोपरे में एक किराना वाला यूज कर रहा है, दोनों की यूनिट सिस्टम सेम है या नहीं है, ये कैलिब्रेशन किया जाता है, ठीक है। तो ये बनता है लेंथ की मेजरमेंट। उसी तरह से ये मास की मेजरमेंट करने के लिए हमने क्या किया है, ऐसे कोई फॉर्मूला नहीं बनाया है, मतलब ये फॉर्मूला है, हर साल इसी फॉर्मूले से वेरीफाई होती है। एक स्टील की पट्टी बनती है, वन मीटर लेंथ हो गई, चलो लेके जाओ अपने देश में सब लोगों को जाके बोल दो, डंडोरा पीट दो कि वन मीटर आ गया।
ठीक है। अब वन केजी के लिए हमने क्या किया है, कोई फॉर्मूला डिराइव नहीं किया है, हमने एक अलॉय बनाया है। अलॉय किसका अलॉय? अलॉय मतलब मिक्सचर ऑफ एलिमेंट्स। केमिस्ट्री में आपको डिटेल में पढ़ना है, हमें कभी-कभी इसका यूज करना है बस। अलॉय मतलब मिक्सचर किया है एलिमेंट्स का। कौन से कौन से? एक प्लैटिनम, दूसरा इरिडियम। प्लैटिनम एंड इरिडियम, इनका अलॉय किया है हमने, और उस अलॉय का इतना सा एक सिलेंडर है जो पेरिस की लैब में हमने रखा है, और उस अलॉय का जो भी मास है हम उसको कंसीडर करते हैं वन केजी। तो हर साल क्या किया जाता है, वही किया जाता है, वहां पे जो रखा है फिर हम क्या करते हैं, छोटे-छोटे सिलेंडर बनाते हैं, उनका वेट अगर उसके इक्वल हो गया तो इसको वन केजी बोलते हैं। फिर वही हर एक कंट्री को देते हैं, कंट्री का सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट को देता है, स्टेट डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट को चलता रहे, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ था देखो, 2017 के मार्च में कुछ लोग थे इंटरनेशनल साइंस कमेटी के, उन्होंने एक मतलब पॉइंट यहां पे इंट्रोड्यूस किया था और उनका बोलना एकदम सिंपल था कि बेटा आपने क्या किया है कि ये वन मीटर के लिए फॉर्मूला बनाया है, लेकिन वन केजी के लिए बस वो सिलेंडर रखा है, लेकिन अगर किसी में धूम वाला क्या बोलते हैं ऋतिक रोशन जग गया और उसने वो प्लेटिनम इरिडियम का सिलेंडर वहां से चुरा लिया, या फिर कोई डिजास्टर, नेचुरल डिजास्टर आ गया और उस नेचुरल डिजास्टर में हमारा ये प्लेटिनम इरिडियम मतलब धरती उसको गायब कर गई, आसमान खा गया, ऐसे कुछ तो नेचुरल डिजास्टर में अगर ये गायब हो गया तो हमारे पास ऑप्शन क्या है? हमारे पास कुछ भी ऑप्शन नहीं है। समझ में आ रहा है ना? मतलब उस लैब का जो वन केजी वो चोरी हो गया और हम जो इंडिया में लेके आ गए थे, मैंने क्या किया, उसके अंदर का थोड़ा सा वो मूवी में होता है ना, उसका मास निकाल लिया और फिर मैं दुनिया को बोल रहा हूं कि मेरे पास ओरिजिनल है, मेरे पास ओरिजिनल है, तो पूरी दुनिया का वन केजी चेंज हो जाएगा। समझ रहे हो ना कितना बड़ा इश्यू आ सकता है। इसलिए 17 के मार्च से जो रिक्वायरमेंट थी उसको एक्सेप्ट किया गया था नवंबर के सेवन, अ, सेवनटीन के नवंबर में, एंड तब से लेके फिर से ये कमेटी वर्क कर रही है कि वन केजी के लिए भी हम कोई फॉर्मूला लेके आए। अभी उनका प्रोसेस चल रहा है, जब आएगा तब देखा जाएगा, तब आपकी ट्वेल्थ हो जाएगी। अब के लिए बस इतना याद करो कि वन केजी के लिए हमारे पास प्लेटिनम इरिडियम सिलेंडर है। उसके बाद में आता है टाइम। टाइम कैसे बना? जैसे ये आपको मालूम होगा कि पहले एक सेकंड होता है, उसके बाद सिक्सटी सेकंड होते हैं। सिक्सटी सेकंड में जो सेकंड हैंड का टिप है एक चक्कर कंप्लीट करता है, जिसको अपन वन मिनट बोलते हैं। फिर वन मिनट ऐसे सिक्सटी मिनट्स कंप्लीट होते हैं, मतलब मिनट हैंड एक चक्कर कंप्लीट करता है, मतलब वहां पे वन आवर हो जाता है। एंड जब ऐसे ट्वेल्व आवर हो जाता है तो क्या होता है? <laughs> पेरिस वाले ने, वही बात है, पेरिस वालों ने चेंज कर दिया तो कौन रिस्क लेगा, इसलिए ये प्रोसेस चल रही है बेटा, ठीक है। चलो, आ, तो मैं क्या बोल रहा था, हम्म, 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 हाँ, ट्वेल्व आवर्स होते हैं जब our and एक चक्कर कंप्लीट करता है। ट्वेल्व आवर्स होते हैं तो क्या होता है, कुछ नहीं होता है, एक चक्कर कंप्लीट हो जाता है। ट्वेंटी फोर आवर्स में वन डे बन जाता है, थ्री सिक्सटी फाइव डेज में वन ईयर बन जाता है, उसके बाद में लीप ईयर चलता है, और इस तरह से ये टाइम की स्केल चलती है। लेकिन ये स्टार्ट होती है फ्रॉम वन सेकंड। तो ये साला वन सेकंड कैसे बनाएंगे?
डेफिनेटली तेजस बना सकते हैं, लेकिन उसका कोई फॉर्मूला चाहिए। इन्होंने तब जो बनाया था उसको अपन फॉलो कर रहे हैं वन केजी बोल के, लेकिन कोई फॉर्मूला नहीं है जैसे बाकी चीजों का है। हम सेकंड की बात कर रहे हैं कि टाइम का पूरा पार्ट डेवलप तो होगा, लेकिन वन सेकंड मतलब क्या है? जैसे मुझे ये वॉच मैन्युफैक्चर करने की कंपनी शुरू करनी है, क्या करेंगे? शुरू करेंगे, बाकी सारी चीजें एकदम इजी है, है ना। मार्केट में मशीनरी मिलती है, उसको लेके आऊँगा, दो चार कामगार रखूँगा और वो अपना वर्क जो है वो शुरू कर लेंगे। लेकिन देखो सेकंड हैंड का एक चक्कर कंप्लीट हुआ, एक मिनट हो जाएगा, सिक्सटी मिनट्स मतलब मिनट हैंड का एक चक्कर कंप्लीट होगा, वन आवर होगा, ट्वेल्व आवर्स हो गए मतलब एक राउंड कंप्लीट हो जाएगा, ऐसे दो राउंड हो गए वन डे हो जाएगा। आगे का पार्ट एकदम सिंपल है, लेकिन ये एक सेकंड कहां से लाएँगे? चलो राहुल कुछ तो आंसर दे रहा है, स्पीड ऑफ लाइट और मीटर का कैसे रिलेशन है? ओके राहुल देखो बेटा, एकदम सिंपल बात है, स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस क्या बनेगा? स्पीड इनटू टाइम राहुल। तो एक्चुअल में लाइट की जो स्पीड है वो है twenty nine nine seven nine two four five eight metre per second. इसको अपन क्या कर रहे हैं, इसी नंबर से डिवाइड कर रहे हैं, 97, 92, 458, तो इनका डिवीजन करके क्या बचेगा? वन मीटर बचेगा। वही नंबर है ना, ये स्पीड है, टाइम भी वही है, तो मल्टीप्लाई करके डिवाइड हो रहे हैं और वहां पे वन बचा है। ठीक है, चलो राहुल क्लियर है आपका डाउट बेटे? Very good, IST, excellent, very good. ये किसने आंसर बोला? ईश्वरी ने, एक्सेलेंट, वेरी गुड बेटा। आईएसटी, आईएसटी मतलब इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, लेकिन आईएसटी सेट करने के लिए हमारे पास जीएमटी चाहिए पहले, है ना, जीएमटी प्लस फाइव थर्टी, है ना। क्या होता है वो? Sir can you please explain, repeat the time related concept of range was gone. Okay, अभी कुछ पढ़ा ही नहीं बेटा, मैं ये बोल रहा हूं कि मुझे क्या करनी है, वॉच मैन्युफैक्चर करने की कंपनी बनानी है, फर्म बनानी है, और उसके लिए क्या है कि अगर मेरे पास एक सेकंड क्या होता है ये मुझे मालूम हो गया, तो मैं क्या करूंगा, ऐसे सिक्सटी सेकंड मतलब मैकेनिज्म बनाऊंगा ना गियर के। सेकंड हैंड के टिप ने एक चक्कर कंप्लीट किया, फिर मीटर हैंड एक से आगे बढ़ेगा, फिर मिनट हैंड ने एक चक्कर कंप्लीट कर लिया, फिर आवर हैंड का जो गियर है वो एक से आगे बढ़ेगा। लेकिन ये सारी प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए मुझे वन सेकंड मतलब क्या है वो मालूम होना चाहिए। I am getting some answers जिसमें आईएसटी इंक्लूड हो गया है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम वो क्या है वो भी एक्सप्लेन करता हूं, जीएमटी भी मैं एक्सप्लेन करता हूं, Greenwich median time, excellent, very good Tejas. Mobile में टाइम, आ, सेट करते हैं ना डिजिटल क्लॉक में, तो वहां पे इंडिया के लिए हमें GMT plus five double dot thirty दिया गया है, वो सेट करना पड़ता है। क्या होता है वो सिंपल, बस ये जो ग्रीनविच लंदन में एक लैब है, ग्रीनविच स्टैंडर्ड लैबोरेटरी है, जिसको ऑब्जर्वेटरी बोला जाता है, और उस ऑब्जर्वेटरी में से पास होने वाले क्या बोलते हैं उसको, जो अल्टीट्यूड्स एंड दूसरा क्या होता है, हाँ जो अल्टीट्यूड्स होते हैं वो अल्टीट्यूड को हम जीरो कंसीडर करते हैं। और उसके बाद में मतलब ये ग्रीनविच है, इसके इस साइड में मतलब लेफ्ट साइड में जो कंट्रीज आती है उनके लिए अपन प्लस लेते हैं, जो राइट साइड में कंट्रीज आती है उसके लिए अपन माइनस लेते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो लैबोरेटरी में से पास हो रहा है मतलब लंदन के लिए ये GMT Greenwich mean time zero zero है, लेकिन एक अगर अल्टीट्यूड चेंज हो गया तो एक अल्टीट्यूड से पंद्रह मिनट टाइम आगे बढ़ता है। ऐसे हमारा कितना आगे, साढ़े पांच घंटे से आगे, मतलब हमारे पास जब साढ़े पांच बजेंगे इवनिंग के, तब लंदन में कितने बजते, बारह बजते। इस तरह से हम मतलब एक टाइम के ऊपर दूसरा टाइम सेट कर सकते हैं बेटा। हाँ वेरी गुड, मेरिडियन, मेरिडियन, हाँ अल्टीट्यूड नहीं, मुझे मेरिडियंस बोलना था। यस तन्विशा करेक्ट है, ठीक है। तो इस तरह से ये जीएमटी बदलता है, जीएमटी के ऊपर आईएसटी आता है। किसने बोला था? I think, uh, ईश्वरी ने बोला था ये आंसर, ठीक है। तो बेटा मुझे ये बोलना है कि जीएमटी आईएसटी तो बाद में आएंगे, लेकिन ये जीएमटी आईएसटी का टाइम सेट करने के लिए मेरे पास एक सेकंड चाहिए। तो एक सेकंड बनाओ कैसे? Kirti, I am expecting answer from you. Kirti, एक सेकंड बनेगा कैसे? ये रब कर दूं, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया। तो ये एक सेकंड फाइंड करने के लिए हमने मतलब ये वेट एंड मेजर कमेटी ने एक फॉर्मूला बनाया और उन्होंने क्या बोला है कि एक एलिमेंट है सीजियम बोल के, उसका 133 मास नंबर वाला एक आइसोटोप है। आइसोटोप मतलब मालूम है आपको, जिसके प्रोटॉन के नंबर सेम होते हैं एंड बाकी मास नंबर डिफरेंट होता है। तो इस तरह से ये सीजियम का 133 नंबर का एक आइसोटोप है। अब ये आइसोटोप में होता क्या है कि ये क्या करता है, एनर्जी गेन करता है, एक्साइट होता है। फिर आ, मतलब कंडीशन ऐसी होती है कि एक्साइट होने के बाद ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फ्री नहीं हो सकते जब तक वो कंडक्शन बैंड में नहीं जा रहे। फिर ये क्या करेंगे, थोड़ी एनर्जी गेन करेंगे, जंप करेंगे, उड़िया मारेंगे, फिर फ्री नहीं हो रहे, एनर्जी को छोड़ देंगे, न्यूक्लियस अट्रैक्ट करेगा, अपने ग्राउंड स्टेट पे वापस आएंगे। ऐसे कि वो क्या करते हैं कि एनर्जी गेन करते हैं, एक्साइट होते हैं, ऊपर जाते हैं, फिर नीचे आते हैं। मतलब वो क्या कर रहे हैं, वाइब्रेशंस परफॉर्म कर रहे हैं। कौन? सीजियम 133 नंबर का जो आइसोटोप है, इसके एटम क्यों वाइब्रेशन परफॉर्म कर रहे हैं? एकदम सिंपल बात होती है कि वहां पे क्या है कि एनर्जी गेन करने के बाद इलेक्ट्रॉन को फ्री होना है। जो लोग ग्रेविटेशन पढ़ चुके हैं उनको मालूम है कि हर एक बॉडी जो अर्थ के सरफेस के ऊपर है उसको निकल जाना है अर्थ को छोड़ के स्पेस में घूमने के लिए, लेकिन हमारी अर्थ पकड़ के रखी है बाइंडिंग एनर्जी से। वही केस इलेक्ट्रॉन की होती है हर एक एटम में। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है एटम से फ्री होने का ट्राई करते हैं एंड उसके लिए वो एनर्जी ढूंढते हैं कहीं से, इधर से मिल जाए इधर से मिल जाए, एंड एनर्जी मिल गई उसको खाते हैं, एक्साइट होते हैं। लेकिन अगर वो फ्री नहीं हो गए तो उनको वापस आना पड़ता है। तो हम क्या करते हैं, ये सीजियम 133 के जो है नंबर ऑफ वाइब्रेशंस काउंट करते हैं एंड ये वाइब्रेशंस होते हैं इतने वाइब्रेशंस जब कंप्लीट होते हैं, इतने वाइब्रेशंस जब कंप्लीट होते हैं, नहीं कीर्ति, कीर्ति ये नहीं बेटा, ये कंडीशन है कि सीजियम 133 का जो एटम है वो जो वाइब्रेशंस परफॉर्म कर रहा था, हम उसके वाइब्रेशंस कैलकुलेट कर रहे हैं। और जब इतने वाइब्रेशंस कंप्लीट हो गए, ये मोबाइल नंबर नहीं है मेरा, हाँ ये वाइब्रेशन के नंबर है nine one nine two six three one seven seven zero. इतने वाइब्रेशंस कंप्लीट हो गए, फिर हम काउंट करते कि एक सेकंड हो गया। आगे का पार्ट तो सिंपल है, 60 सेकंड हो गया एक मिनट, 60 मिनट हो गया 1 आवर, 24 आवर्स हो गया 1 डे, वो तो बाकी सिस्टम चलती रहेगी। लेकिन ये एक सेकंड कैलकुलेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए जो एनपीएल है, एनपीएल काउंट कैसे करने के, शुभम वो ऐसे देख के थोड़ी काउंट करते हैं। हमारे पास पूरी लैब भरी पड़ी है, national physics laboratory Delhi west पे, वहाँ पे ये सीजियम को रखा जाता है। जब वो एक्साइट करता है तो एक्साइट होके ग्राउंड स्टेट में आ, आके आने के बाद वो सर्टन एनर्जी इमिट करता है और एक स्क्रीन पे सिंटिलेशंस प्रोड्यूस करता है। सिंटिलेशंस मतलब थोड़ा सा चमक तो वो, और वो चमक कितनी बार हुई वो अपन काउंट करते, अपन खुद नहीं काउंट करते, काउंट करने के लिए भी मशीन्स होते हैं। और जब ये काउंटिंग इतनी हो गई फिर ये एक सेकंड होता है। तो अगर मुझे कोई वॉच बनाने की कंपनी बनानी है तो मुझे एनपीएल से एक सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, और वो क्या करते हैं सर्टिफिकेट में मुझे एक वॉच बना के देते हैं कि देखो एक सेकंड इतने इंटरवल के बाद में आता है। फिर मैं एक वॉच लेके आता हूँ और उतने टाइम 1 सेकंड जो है सारे वॉच में सेट कर देता हूँ, हो गया काम मेरा। और इस तरह से टाइम की स्केल डेवलप होती है। यस, सीजियम चमक चमकता है मतलब वो वाइब्रेशन परफॉर्म करता है। Devesh, Tanvisha, it means that it vibrate very fast, too fast. नहीं नहीं, ये बहुत सारे एलिमेंट में से एक एलिमेंट डिसाइड किया गया है, ठीक है। Okay, what is the full form of MPL? MPL नहीं बेटा, एन एन, एन फॉर नल, पी फॉर फल, sorry P for parrot, L for, और कुछ ले लो, नेशनल फिजिक्स लैबोरेटरी, ठीक है। What is the number? Board पे लिखा है बेटा, nine one nine two six three one seven seven zero. Okay, हाँ कीर्ति, सिंटिलेशंस क्यों प्रोड्यूस करता है? क्योंकि क्या है कि जब वो ग्राउंड से एक्साइट हुआ था तब उसने एनर्जी इमिट की थी ना, और ये एनर्जी इमिट होती है in the form of light, in the form of electromagnetic wave. Okay, वो स्पार्क नहीं बोला मैंने, सिंटिलेशंस मतलब कुछ ना कुछ वेव्स आ गए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आ गए, उसको अपन क्या करते हैं, डिटेक्ट करते हैं। आ, गौरंग ले सकते थे बेटा, लेकिन एक्चुअल में मैं उस कमेटी में नहीं था तो उन्होंने ये क्यों लिया वो पूछना रह गया, ठीक है ना। ये मतलब क्या है कि सीजियम की ये जो सिचुएशन है वो हर एक कंट्री में सूटेबल है बनाने के लिए, रखने के लिए एंड टाइम की स्केल रेगुलेट करने के लिए, तो इसलिए इन्होंने ये फॉर्मूला बनाया था, ठीक है।
ये नंबर, नंबर को यूनिट नहीं होता है तेजस, नंबर नंबर है वो। इतने वाइब्रेशंस कंप्लीट हो गए, ठीक है। तो इस तरह से ये टाइम की स्केल बनती है। बस ज्यादा डिटेल में मत जाओ बेटा, इतनी इंफॉर्मेशन सफिशिएंट है आज के लिए, ठीक है ना। दो साल हमें यही करना है, यही डिस्कशन करना है, ठीक है ना। मैंने पहले लेक्चर से मैं बोल रहा हूं कि इतना मतलब फिजिक्स ऐसा सब्जेक्ट है, अगर, अगर ध्यान देके इसको समझने का ट्राई करेंगे तो मतलब ऐसे पांच बज गए ना तो यू विल वेट दैट यार कल चार कब बजते हैं, इतनी भारी इंफॉर्मेशन मिलती है। मतलब मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, पहले भी बोला था, आई विल रिपीट अगेन, मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूं और इंजीनियरिंग में मैंने मोर देन फिफ्टी सब्जेक्ट पास किए हैं। उसके बाद मेरा ओपिनियन है कि फिजिक्स में जितना नॉलेज भरा पड़ा है दुनिया के किसी बुक में नहीं मिला, इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स में इतना है। और वो सारा जितना मेरे से पॉसिबल है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग उतना मैं पूरा देने का ट्राई करने वाला हूं। मतलब ये सारी चीजें आपको जो है नेचर के सीक्रेट जो दस पंद्रह साल में मुझे मालूम हुए हैं मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, ठीक है ना, नो इश्यू इन दैट, ठीक है। चलो तो यहाँ पे, आ, मास हो गया, केजी हो गया, सेकंड हो गया। अब आते हैं टेम्परेचर के ऊपर। वन केल्विन मतलब क्या है? अब एक केल्विन बनाते कैसे? एक केल्विन के लिए एक स्पेशल केस है जो मैं अभी नहीं थर्मल सेक्शन में डिटेल में बना, बताऊंगा क्योंकि अभी उसकी कुछ लिंक नहीं लगेगी। वन केल्विन मतलब है क्या? वन केल्विन मतलब होता है एक कंडीशन है जिसको बोला जाता है ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर। और ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर पे जो टेम्परेचर होता है उस टेम्परेचर को हम क्या करते हैं, इस नंबर से डिवाइड करते हैं। ध्यान से सुनो, वन केल्विन मतलब क्या है? वन केल्विन मतलब क्या है कि एक कंडीशन है जिसको हमने बोला है ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर। अब ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर क्या है, मैं बस इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, मैं इसको थर्मल सेक्शन में डिटेल में पढ़ाने वाला हूं क्योंकि उसकी जो कंडीशन है वो अभी समझ में नहीं आएगी। ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर मतलब एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें जो पानी है, जो वाटर है, it exist into three state. मतलब ऐसे हमने आइस रख दिया, एक पर्टिकुलर प्रेशर हम वहां पे मेंटेन करते हैं, पर्टिकुलर टेम्परेचर हम वहां पे मेंटेन करते हैं, तो होता क्या है कि वो आइस था, ऊपर से वेपर्स निकलती है, नीचे से पानी जाता है एंड बीच में आइस होता है। मतलब उस टेम्परेचर पे वाटर एग्जिस्ट करती है तीनों भी स्टेट में, सॉलिड भी, लिक्विड भी एंड गैस भी। उसको बोला जाता है triple point of water. And उस ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर पे जो टेम्परेचर हमें मिलता है हम उस टेम्परेचर को इस नंबर से डिवाइड करते हैं, रिजल्टेंट जो आएगा वो वन केल्विन हो गया। एंड फिर आगे केल्विन स्केल जो है हम रेगुलेट कर देते हैं, ठीक है। ओके, तेजस हो गया था, गौरव हो गया, राहुल नहीं बेटा, राहुल नहीं। Shrikant, for time also there is a chances of change in second because of environmental consequences. या बट यहाँ पे कम चेंज ऑकर होते बेटा। नहीं गौरव।
ये जो है ना बेटा बोल्ट्जमन्स कांस्टेंट है उज्ज्वला, ठीक है। वो इतना सारा मतलब एक पॉइंट एक दिन में सारे पॉइंट नहीं समझ में आएंगे, ये स्टेप बाय स्टेप जैसे होता है ना, छोटा बच्चा जन्म होने के बाद हम डायरेक्ट उसको नॉनवेज नहीं खिलाते, समझ में आ रहा है ना। पहले कुछ तो थ्री टू सिक्स मंथ का टाइम होता है, उसको सिर्फ मिल्क प्रोवाइड किया जाता है, फिर दाल भात आती है, फिर वो जब स्ट्रांग बनता है फिर वो उसको नॉनवेज चल जाता है, ठीक है। उसी तरह से फिजिक्स में फर्स्ट लेक्चर में सारा पार्ट नहीं, धीरे धीरे आने वाला है, ये आपके लिए ही है, ठीक है ना। चलो जो मैं बात बोल रहा हूं वो यहाँ पे देखो, हाच नंबर क्यू शुभम, ये अच्छा क्वेश्चन है, यही नंबर क्यू, क्योंकि क्या है कि जो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है इसका मतलब 273.16 केल्विन है, ये दोनों इक्वल है। जीरो डिग्री मतलब ये क्या है कि डिग्री सेल्सियस अलग स्केल है, मैंने एट टू नाइन के एक्सप्लेनेशन सेशन में कल एक्सप्लेन किया था, जो थे उनको मालूम है, और केल्विन वाली अलग स्केल है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस पे वाटर क्या होता है, आइस बन जाता है, वही केल्विन स्केल में 273.16 पे उसका क्या होता है, आइस बनता है, ठीक है। इसलिए इसी नंबर से डिवाइड करते हैं हम जो डिग्री सेल्सियस में होता है उसको, तो हमें वहां पे वन केल्विन मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद में आता है इलेक्ट्रिक करंट। अब इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट बन गया वन एम्पियर। अब ये इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट जो है वन एम्पियर, इसको मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूं, लेकिन इसको एक्सप्लेन करने के बाद आपको ये समझ में आएगा अगर आपने टेंथ का नाइन्थ का थोड़ा सा मैग्नेटिक्स का पार्ट ध्यान से पढ़ा होगा तो। वैसे मैं पहले इलेवेंथ के शुरुआत के लेक्चर में एम्पियर को डिफाइन नहीं करता हूं क्योंकि सब लोग भूल गए होते हैं कि क्या था वो, लेकिन फिर भी एक बार मैं ट्राई करता हूं, अगर याद आ रहा है तो ठीक है, नहीं याद आ रहा है तो छोड़ दो। होता क्या है देखो कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स में हम पढ़ने वाले हैं कि एक कंसेप्ट है चार्ज। अगर ये चार्ज को हम एट रेस्ट रखते हैं तो ये चार्ज क्या करता है, सराउंडिंग के स्पेस में इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है। अगर इसी चार्ज को मैंने मोशन में सेट कर दिया, मतलब ये चार्ज जब मूव होता है तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ साथ सराउंडिंग में क्या करता है, अपने मैग्नेटिक फील्ड भी बनाता है। ये बेसिक केस है। चार्ज है, अगर रेस्ट में है तो सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है, अगर मोशन में सेट कर दिया तो मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। अब इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या होगा कि अगर मैंने ऐसे दो कंडक्टर से, इनमें से करंट फ्लो हो रहा है, इसमें से करंट है I one, इसमें से करंट है आई टू, और इन दोनों को हमने ए इतने सेपरेशन पे रख दिया है, तो होता क्या है देखो, दोनों कंडक्टर में से करंट फ्लो होने की वजह से कि ये पहला कंडक्टर खुद की मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, ये दूसरा कंडक्टर भी मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, यानी ये दोनों कंडक्टर जो है एक दूसरे के मैग्नेटिक फील्ड की वजह से एक दूसरे के ऊपर फोर्सेस एग्जर्ट करते हैं।
ये जो एक्सप्लेनेशन चल रहा है, अगर टेंथ का ध्यान में है तो इसके ऊपर ध्यान दो, नहीं तो बस सुनो, इसको हम डिटेल में फिर से पढ़ने वाले हैं। नॉर्मल केस देखो, जो रोड साइड कंडक्टिंग वायर्स होती है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, हम मीटर का कनेक्शन लेते हैं, तारा है ना, उसमें वही केस है कि दो पैरेलल कंडक्टर्स है और उनमें हम देखते हैं कि क्या होता है, समर में थोड़ी सी लूज होती है एंड इधर उधर अगर हवा ज्यादा चल रही तो दो कंडक्टिंग वायर्स के बिटवीन एक पर्टिकुलर सेपरेशन हमने मेंटेन किया होता है। एक्चुअल में जिनके घर उसके बाजू में उनको मालूम है कि ये वायर की वजह से बहुत प्रॉब्लम होता है, तो हमने ऐसे करना चाहिए ताकि तीनों को ऐसे एकदम इतने से स्पेस में क्लोज करके फिर तीन वायर लेके जाने चाहिए था इंसुलेशन प्रोवाइड करके, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते। उसका रीजन ये है कि दोनों में से जब करंट फ्लो होता है तो एक दूसरे के ऊपर ये फोर्सेस एक्सर्ट करते हैं एंड ये फोर्स कितना होता है उसका फॉर्मूला है जो बाद में हम डिराइव करने वाले हैं, और वो फॉर्मूला है mu naught I one I two upon two pi A and इधर आता है एल। यहां पे ये फॉर्मूला होता है। तो हम करते क्या है यहाँ पे, हम करते क्या है यहाँ पे, इन दोनों के बिटवीन का फोर्स कैलकुलेट करते हैं। अब फोर्स कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास डिवाइस है जो न्यूटन ने सबसे पहले बनाया था, टॉर्शनल बैलेंसिंग बोल के, और ये जो फोर्स है ये आता है टू इंटू टेन की power minus seven newton per metre. And अगर इन दोनों के बिटवीन का सेपरेशन हमने रखा वन मीटर, तो हम कंसीडर करते हैं कि दोनों में से फ्लो होने वाला करंट कितना था, वन एम्पियर। इसके ऊपर ध्यान मत दो बेटा, मैंने बोला कि बाकी बैच को मैं एक्सप्लेन भी नहीं करता हूं, लेकिन यहाँ पे कुछ बच्चे हैं जिनका बेसिक्स बहुत अच्छा है, इसलिए मैंने ये एक्सप्लेन किया है। नॉर्मल केस है, वन एम्पियर को मुझे डिफाइन करना है। क्या है डेफिनेशन वन एम्पियर की, वो समझाने के लिए मैंने दो ही कंसेप्ट बोली है। चार्ज को रेस्ट में रखेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, चार्ज को मोशन में सेट कर दिया, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। And by virtue of that magnetic field, दो कंडक्टिंग वायर्स अगर मैंने क्लोज एक दूसरे के रख दिए तो वो एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट होते हैं। इंटरैक्शन का फोर्स का ये फॉर्मूला है। तो हम करते क्या है यहाँ पे कि ये दोनों में से करंट फ्लो करते, कितना है हमें मालूम नहीं, लेकिन करंट को चेंज करते हैं जब तक फोर्स इतना नहीं बनता है तब तक। एक बार ये force two into ten to the power minus seven बन गया, फिर एज्यूम करते हैं कि दोनों भी कंडक्टिंग वायर में से फ्लो होने वाला करंट कितना था, वन एम्पियर था। बस ये एम्पियर की डेफिनेशन को थोड़ा सा बाद में अपन डिटेल में देखने वाले, मैंने एक्सप्लेन कर दिया, अब मैं उसको डिफाइन भी करता हूं। समझ में नहीं आएगा लिखो भी मत उसको, बस याद रखो one ampere is that current, one ampere is that current which when flows through each of two very long parallel straight current carrying conductor experiences force of attraction or repulsion of magnitude 2 into 10 to the power minus 7 newton per meter when placed at a separation of 1 meter. खत्म।
ठीक है, तो इसके बारे में मैं बोल रहा हूं कि जब मैं मैग्नेटिक्स पढ़ाऊंगा तब मैं इसको फिर से एक बार डिटेल में आपको एक्सप्लेन करके देने वाला हूं। तब तक बस इसको इतना याद रखो कि ये 1 एम्पियर जो है, जो आपका general formula I equals to Q by T है, I think आपने 1 एम्पियर को वैसे डिफाइन किया होगा, when 1 coulomb of charge is flowing through the conductor for 1 second. वैसे ये एसआई में हम कंसीडर नहीं करते, एसआई में डिफरेंट मेथड है और ये डिफरेंट मेथड हमने यहाँ पे अप्लाई की। ठीक है, एंड यही पांच क्वांटिटी हमें बहुत ज्यादा काम की थी। अब इसको छोड़ के जो दो बची है, मोल एंड कैंडेला, उसका हमें फिजिक्स के सिलेबस में ज्यादा काम नहीं है, इसलिए मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, एक एक मिनट में खत्म करता हूं। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का यूनिट जो है मोल, और इसको अपन क्या करते हैं, इसको कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करते हैं, वन ट्वेल्थ, वन ट्वेल्थ मतलब ट्वेल्थ से डिवाइड करते हैं, सी सिक्स ट्वेल्व। कार्बन का जो न्यूट्रल कार्बन एटम है six twelve, six atomic number, twelve mass number, इसका जो टोटल मास होगा उसको अपन 12 से डिवाइड करते हैं, जो मिलने वाला नंबर है उसको अपन 1 मोल बोलते हैं। अब ये ल्यूमिनस इंटेंसिटी मतलब क्या है? ल्यूमिनस इंटेंसिटी हम ऑप्टिक्स में, फोटोमेट्री में एक ही पॉइंट में पढ़ने वाले हैं कि बेसिकली जो लाइट की इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी मतलब इंसिडेंट लाइट की energy per unit solid angle, area की जगह पे हम क्या लेते हैं, सॉलिड एंगल, उसको बोला जाता है ल्यूमिनस इंटेंसिटी, एंड उसका यूनिट है कैंडेला। तो ये 1 कैंडेला मतलब क्या होता है कि लाइट की फ्रीक्वेंसी अगर इतनी है एंड वो अगर one upon six eighty three watt per steradian इतनी इंटेंसिटी वहां पे प्रोड्यूस कर रही है, तो उस लाइट को अपन बोलते हैं कि लाइट की ल्यूमिनस इंटेंसिटी क्या है, 1 कैंडेला है। अब एक कैंडेला यूनिट आया कहां से? क्योंकि सबसे पहले जब इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी तो कैंडल लाइट प्रोड्यूस करती थी, तो हम कैंडल की इंटेंसिटी मेजर करते थे, वहां से आ गया कैंडेला। फिर से एक बार मैंने मोल को एंड ल्यूमिनस इंटेंसिटी को एकदम एक मिनट में एक्सप्लेन किया है। मैं बोल रहा हूं कि इनके ऊपर ध्यान भी मत दो, क्योंकि फिजिक्स के सिलेबस में हमें इनको लेस देन 2% यूज करना है, हमें मेन फोकस करना है पहले 5 टर्म्स के ऊपर। अभी मैं सबसे एकदम मजेदार बात बोलूं, स्टेराइड, स्टेराइड क्या है? यस, 2 मिनट में क्लियर होने वाला है। सॉलिड एंगल का यूनिट है स्टेराइड, और सॉलिड एंगल क्या है मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2 मिनट में। उससे पहले वैट अपॉन स्टेरेडियन बोल ही देता हूं। वैट मतलब क्या है? पावर का यूनिट। स्टेरेडियन क्या है मालूम है? ये सॉलिड एंगल का यूनिट है। अब ये सॉलिड एंगल मतलब क्या है, एंगल मतलब क्या है, 2 ही मिनट में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, लेकिन उससे पहले एक मजेदार बात मैं बोलता हूं आपको कि कल के लास्ट लेक्चर का एंड आज के पूरे लेक्चर का जो भी डेटा मैंने एक्सप्लेन किया, कौन सा डेटा? वन मीटर कैसे बनाते हैं, वन केजी कैसे बनाते हैं, वन सेकंड कैसे बनाते हैं, वन केल्विन कैसे बनाते हैं। तो एनसीईआरटी ने जहाँ पे ये सारी इंफॉर्मेशन छाप दी है, मेरी खुद की नहीं है, जो भी पढ़ाऊँगा एनसीईआरटी से पढ़ाऊँगा, ऐसे वो कोर्ट में ये लेते ना, ओथ लेते हैं ना, वैसे मेरी ओथ है ना, जो भी पढ़ा जाएगा एनसीईआरटी से पढ़ा जाएगा, जो भी बोला जाएगा एनसीईआरटी से बोला जाएगा, ठीक है। तो ये जो नंबर हमने देखे हैं, कौन से, पहले मीटर में two nine nine seven nine two four five eight, फिर टाइम में nine one nine two six three one seven seven zero. तो इनमें से किसी भी नंबर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। शौक लगा? <laughs> तो इतने डिफिकल्ट नंबर क्यों पढ़ा है? ये इसलिए पढ़ा है बेटा कि ये मतलब हमारी स्ट्रेंथ है, ये हमारी quality, as we are the student of science, उसमें अपन फिजिक्स पढ़ रहे हैं, we must know everything. जो रिलेटेड आ रहा है वो सारी चीजें हमें डिटेल में मालूम होनी चाहिए, इसलिए मैंने सारी बातें एक्सप्लेन की। लेकिन इसमें से किसी भी डेटा के ऊपर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कभी क्वेश्चंस नहीं आते, ठीक है ना। कौन से कौन से डेटा के ऊपर जो इस साइड में मैं लिख के दे रहा था, ठीक है। तो अब तक बस मैंने fundamental quantities and fundamental units कैसे बनाते हैं उसके बारे में डिस्कशन कर दिया है, ठीक है ना। तो <laughs> हो गया clear. What is one ampere? Tejas फिर से डिफाइन कर दूँ मैं। राहुल मैंने समझा बेटा, अर्थ और मून की तरह करते हैं क्या? एक बार फिर से क्वेश्चन पूछो, पूछो। What is one ampere? One ampere मतलब क्या था कि वन एम्पियर करंट का यूनिट है, उसकी डेफिनेशन है ना, ठीक है। मैं एट टू नाइन में लिख के देता हूँ आपको। ये नंबर जो है मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ कि जो भी इधर देखे हमने, ये बस हमारे नॉलेज के लिए थे कि हमारा फिजिक्स कितना भारी है। ये फिजिक्स से बेटा मतलब हमारी लाइफ कितनी जुड़ी हुई है फिजिक्स से, ये समझने के लिए डेटा था। लेकिन नीट में, जेई में, नीट में, जेई में, सीईटी में, एडवांस में, बिट्स, केवीपीवाई, एनडीए, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कभी भी इस डेटा के ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा। ये एनसीईआरटी बोलती है, मैं नहीं, ठीक है ना। तो वो लर्न नहीं करने, बस मालूम होने चाहिए कि अरे हाँ ये बनता है ऐसे। नहीं, अर्थ एंड मून के बिटवीन ग्रेविटेशनल फोर्स है राहुल, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स अलग है, वो चार्ज की वजह से होता है बेटा। तो कम टू द पॉइंट, अभी यहाँ पे हमने फंडामेंटल क्वांटिटीज का डिस्कशन खत्म कर दिया है। बिफोर स्टार्टिंग डिराइव्ड क्वांटिटीज मैं आपको सप्लीमेंट्री क्वांटिटी इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। करना नहीं था इतने जल्दी, लेकिन यहाँ पे स्टेरेडियन का यूज हो गया, शुभम को डाउट आ गया तो उसको अपन क्लियर कर लेते हैं। सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज, अब सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज का मतलब क्या है? कल भी बोला था, हाँ गौरव, गौरंग वही आने वाला बेटा यहाँ पे। सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज का मतलब कल भी एक्सप्लेन किया था, आज भी वही आने वाला है। सप्लीमेंट्री है मतलब क्या है, मतलब क्या है, कल भी बोला था। चलो come on fast, I am expecting some answers. चलो चलो भाग्यश्री आंसर बोलो। हाँ गरज असेल तरच, डायरेक्ट नहीं, मतलब मैंडेटरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है। If required you can take. जैसे फंडामेंटल क्या है, एकदम फंडामेंटल है, एकदम बेसिक है, उनके सिवा कुछ नहीं चलेगा, लेना ही पड़ेगा, उसके सिवा कुछ भी नहीं बन सकता। एकदम बेसिक है, कंपलसरी है, मैंडेटरी, विशेष नहीं, मास्क पण सैनिटाइजर पण, ठीक है ना। और ये सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज मतलब क्या है, सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज मतलब है if required you can take, double mask, triple mask, है ना, अगर रिक्वायर्ड है आप उसको ले सकते हो, if required then only उसको बोला जाता है सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज। एंड ऐसी सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज हमारे फिजिक्स में या फिर पूरे साइंस में दो ही होती है, एक होता है एंगल, दूसरा होता है सॉलिड एंगल। ले भारी एंगल। एंगल मतलब क्या है आप बोलो, फिर मैं सॉलिड एंगल बोलूंगा आपको। चलो क्या है एंगल मतलब, what is angle? Angle, angle पढ़ा है एंगल, सेवन स्टैंडर्ड से ज्योमेट्री पूरी एंगल के इर्द गिर्द घूम रही है, तो है क्या ये एंगल? अमृता का पहला आंसर आ गया आज, गुड। चलो क्या होगा ये एंगल, कहां से आएगा एंगल? एंगल तो बोलो ना बेटा, एंगल तो मालूम है। चलो कीर्ति, कहां पे कीर्ति? What is angle? Devesh झोपला का आज? प्रणीता क्या angle? Connect to things. Rahul okay. <laughs> Kirti ऐसे आंसर घुमा फिरा के आंसर मत दो बेटा। Rohan, space between two intersecting lines, space between two intersecting lines, excellent, very good Rohan. Rahul, two things. Pooja, supplementary quantities, ये पूजा वेरी गुड, ये आंसर अच्छा था। सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज जो डिपेंड होती है, ठीक है। Space between two joints having corner which is connected by two lines, Tanvisha very good. तो इतने सारे करेक्ट आंसर बोल रहे हो बेटा, थोड़ा ऐसे बोलो ना, इंक्लिनेशन बिटवीन टू लाइंस, ऐसे कोई भी दो लाइन ड्रॉ कर दिए, इनके बिटवीन का जो इंक्लिनेशन है वो बन गया एंगल, यही ना, इंक्लिनेशन बिटवीन टू लाइंस। अरे शुभम ऐसे थोड़ी प-, ऐसे पढ़ाया था क्या बेटा? Can be form when we join two lines, yes correct है। इंक्लिनेशन बिटवीन टू लाइंस, दो लाइन के बिटवीन का इंक्लिनेशन वो बनता है एंगल, जो दिख रहा है अभी, ये देखो। अब ये एंगल जो होगा इसका नोटेशन होता है थीटा, अगेन एक ग्रीक अल्फाबेट है, और इसका एस आई यूनिट रेडियन है। आप मेजर डिग्रीज में करते थे, अभी उसको छोड़ दो, अभी हम डिग्रीज को छोड़ देंगे और रेडियन को पकड़ लेंगे, क्योंकि रेडियन उसका एस आई यूनिट है, किसका? सॉलिड एंगल का। ये मालूम था पहले से, बस डिफाइन प्रॉपर नहीं हो रहा था। अब आएगी बात सॉलिड एंगल की। सॉलिड एंगल मतलब क्या है?
जो एंगल होता है, एंगल है टू डायमेंशंस में। अगर मैं उसको, चलो I am getting proper answer from Shrikant and Shridhar, I will read it once. Angle can be defined as figure formed by two rays meeting at a common endpoint. Excellent, very good. Steradian is the unit of solid angle which is dimensionless. Very good, Shrikant. Correct है बेटा सबके आंसर, लेकिन मैंने एंगल की जो डेफिनेशन बोली है वही याद करो, एकदम सिंपल है समझने के लिए, एकदम भारी वाटतं। इंक्लिनेशन बिटवीन टू लाइंस, लंबा चौड़ा पार्ट करने का नहीं, कुछ नहीं, इमेज भी प्रॉपर फॉर्म होती है, याद भी हो जाता है। इंक्लिनेशन बिटवीन टू लाइंस वो बन गया एंगल, डिनोटेड बाय थीटा, उसका ऐसा यूनिट बना रेडियन। हाँ देवेश, अब पॉइंट के ऊपर आ रहा है, हमें देखना है सॉलिड एंगल, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी है सेकंड। इसको तो पूरे सिलेबस में ऐसे कभी तरी यूज करना है, जैसे अभी आ गया, ऐसे रेयरली अपन यूज करते। सॉलिड एंगल क्या है कि जो बात एंगल थी, एंगल में थी, वही सॉलिड एंगल में है, बस ये टू डायमेंशन में था। लेकिन अगर थ्री डायमेंशन में मुझे सेम एंगल चाहिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल अब यहां पे बन रहा है, नोट्स खराब हो जाएगी हमारी, ठीक है, छोटी ले लेते हैं। हम्म, क्या है, alternating current and electromagnetic waves, ऐसे बनाते हैं ना वो मूंगफली वाला या फिर आइसक्रीम का कोन, ठीक है। अब देखो यहां से ये सेंटर पे जो मेरा फिंगर दिख रहा है, यहां पे जो फॉर्म हो रहा है ये बना आपका सॉलिड एंगल। समझ में आ रहा है? बस इतना डिफरेंट है कि जो एंगल टू डायमेंशंस में होता है, सॉलिड एंगल थ्री डायमेंशंस में होता है। समझ गया? मुझे बना पेज मिल गया, ठीक है, बाद में मैं इसमें क्या शेंगदाने खा लूंगा, ठीक है। तो इस तरह से जो एंगल बनता है ये वर्टेक्स पे देख सकते हो आप कि ये पूरा एरिया है, और ये एरिया क्या कर रहा है, इस पॉइंट पे यहां पे जो एंगल सबटेंड कर रहा है, अभी मेरा फिंगर आपको ध्यान से दिख रहा भी नहीं होगा, ठीक है ना, ये पूरा एरिया है, एरिया क्या कर रहा है, इस पॉइंट पे वर्टेक्स पे एंगल सबटेंड कर रहा है, उसको बोला जाता है सॉलिड एंगल। मतलब जो बात एंगल में थी वो टू डायमेंशनल थी, यहां पे क्या करेगा, लाइन नहीं, ये एरिया एक पॉइंट के ऊपर एंगल सबटेंड करेगा और इसको बोला जाएगा एज ए सॉलिड एंगल। इसका नोटेशन होता है डी ओमेगा। अगेन ये डब्ल्यू नहीं है, ये ओमेगा है। नोटेशन क्या है इसका, D omega, solid angle D omega, and इसका एस आई यूनिट होता है स्टेरेडियन। जैसे कि समझने के लिए जो देवेश ने मुझे बोला था मैं आपको बोल देता हूं, सर्कल अगर है सर्कल, तो सर्कल टू डायमेंशनल है और सर्कल का टोटल एंगल होता है टू पाई, ये सबको मालूम है।
लेकिन सर्कल को अगर मैं थ्री डायमेंशनली कनेक्ट करूँगा, ड्रॉ करूँगा, तो वो स्फीयर बनता है। अब मैं, मेरा बोर्ड टू डायमेंशनल है, मैं थ्री डी थोड़ी ड्रॉ कर सकता हूँ, लेकिन एज्यूम करो ये स्फीयर है, तो ये स्फीयर का टोटल जो एंगल होता है, सॉलिड एंगल, वो होता है फोर पाई। इतना डिफरेंस है। ये टू डायमेंशंस में है, ये थ्री डायमेंशंस में है। क्लियर है सबको? Angle and solid angle clear है? क्यूब का वर्टेक्स भी सॉलिड एंगल होगा क्या? क्यूब के वर्टेक्स पे एरिया ऐसे कनेक्टेड नहीं है बेटा, ठीक है ना। आइसक्रीम का कोन होता है उसमें बोल सकते हो, सॉलिड एंगल में बोल सकते हो। क्यूब के वर्टेक्स पे अपन कैलकुलेट कर सकते हैं कैसे, सारा एरिया वहाँ पे कंसिडर करके, DS cos theta upon R square. Actually formula है, अभी मैं इंट्रोड्यूस नहीं करना चाहता हूँ इतनी डिफिकल्ट टर्म क्योंकि उसका यूज भी नहीं है और ये कंफ्यूज करेगी, लेकिन आ रहा है कंसर्न तो अब ले ही लेते हैं, ठीक है। तो क्यूब के वर्टेक्स में, cube is a three dimensional diagram, तो मुझे अगर सॉलिड एंगल कैलकुलेट करना है, I can calculate, बस मुझे वहाँ पे एरिया कौन सा लेना है वो पुट करना पड़ेगा। उस एरिया का जो नॉर्मल के साथ में एंगल है उसका कोसाइन लेना पड़ेगा एंड ये डिस्टेंस बनेगा आर। इस तरह से गौरंग हम कैलकुलेट कर सकते हैं बेटा। यस देवेश, ऑब्वियसली टेलीस्कोप में भी वही होता है। Good, very good. Tejas, definition solid angle की, area subtend by the area, sorry angle subtend by the area at a vertex at a distance r. चलो है क्लियर सबको? कम ऑन फास्ट क्लियरेंस दो। Angle and solid angle, angle का यूनिट रेडियन, सॉलिड एंगल का स्टेरेडियन, ठीक है ना। देखो इसका तो हमें यूज करना ही नहीं है, नहीं के बराबर है। हाँ ये लगेगा पूरा सर्कुलर मोशन, पूरा रोटेशनल मोशन, उसमें हम एंगल यूज करने वाले। सॉलिड एंगल मतलब क्या है, वो थ्री डायमेंशनल कंसेप्ट है। जैसे अभी इंटेंसिटी के फॉर्मूले में आ गई, ऐसे कहीं तो हमें वो रिक्वायर्ड होगी, ठीक है ना। बाकी ज्यादा उसका यूज नहीं है, फिर भी अभी क्लियर कर दिया मैंने। एंगल जैसे टू डायमेंशनल है, सॉलिड एंगल उसी तरह से थ्री डायमेंशनल है, ठीक है। तो यहाँ पे फंडामेंटल क्वांटिटीज हो गई, सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज हो गई। अब टॉपिक का सबसे इसेंशियल, सबसे इंपॉर्टेंट, जिसका हम वेट कर रहे थे, जो मुझे एक्चुअल में पढ़ाना था, जिसके ऊपर एसबीटी आने वाली है एंड जिसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, उनका डिस्कशन हमें यहाँ पे करना है। That is derived quantities. Derived quantities. अब ये डिराइव्ड क्वांटिटीज का मतलब क्या है, हम इसको पहले डिफाइन कर चुके हैं। क्या डेफिनेशन थी बोलो मुझे, कल डिफाइन कर चुके हैं कल परसों इसको। चलो कम ऑन फास्ट, सब लोग बोलेंगे डेफिनेशन क्या है, डेफिनेशन इसकी। रोहन, प्रेम, पाटिल, प्रणव, अमृता, आयुष, आयुष बहुत दिनों बाद दिखा, भक्ति आंसर दो, दीपाली, दीपाली, दिव्या, चलो गौरंग कल डिफाइन किया था, कीर्ति, ईश्वरी, ईश्वरी आंसर दो बेटा।
Depend on other, very good. Quantity which is written with help of fundamental quantity, very good. मतलब सिंपल बात यह है कि इनका खुद का एग्जिस्टेंस नहीं है। ये डिराइव्ड क्वांटिटी मतलब डिराइव की जा रही है from fundamental quantity. The physical quantity which are derived from two or more fundamental quantities. दो और दो से ज्यादा फंडामेंटल क्वांटिटी का यूज करके हम जो नई फंडामेंटल क्वांटिटी का यूज करके जो नई क्वांटिटी बनाते हैं उसको बोला जाता है डिराइव्ड क्वांटिटीज। ऐसी डिराइव्ड क्वांटिटीज कितनी है? फंडामेंटल सेवन थी, डिराइव्ड क्वांटिटीज कितनी है? हाँ ऐसा चाहिए, वेरी गुड। बोलो डिराइव्ड क्वांटिटीज कितनी है? शुभम क्या ये? वेरी गुड, इनफाइनाइट मतलब हम नंबर ऑफ बोल सकते हैं, इनफाइनाइट नहीं, number of. As per requirement हम उसको डिराइव करते जाएँगे। कितनी है वो बढ़ने वाली है, खत्म नहीं होने वाली, ठीक है ना। ऐसे कोई पर्टिकुलर नंबर अपन उसके बोल नहीं सकते। नंबर ऑफ डिराइव्ड क्वांटिटीज है, एज पर रिक्वायरमेंट हम उनको डिराइव करते रहते हैं, ठीक है। चलो, तो डिराइव्ड क्वांटिटीज को कल डिफाइन किया था, अब एक्चुअल में क्वांटिटी हमें डिराइव करनी है। तो अभी बोर्ड पे जो मैं फॉर्मूले बोलने वाला हूं, they are extremely important. अभी जो बोर्ड पे लिस्ट मिलेगी उसको आपको प्रिपेयर करना ही करना है, एट एनी how. दस बार लिख के देखो, पचास बार लिख के देखो, जैसे करना है वैसे प्रिपेयर करो। स्टार्ट में आपको जो मालूम है, ओके, स्टार्ट में आपको जो मालूम है उसको मतलब ऐसे लगेगा कि इसको लर्न नहीं करना है, लेकिन आगे कुछ फॉर्मूले नए आएँगे जैसे मैंने पहले लेक्चर में इंट्रोड्यूस किया था, फिर भी आपको उसको लर्न करना पड़ेगा, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। चलो, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने नया घर बनाया और घर के लिए मुझे डोर बनाना है। अब डोर बनाने के टाइम होता होगा क्या, देखो अगर मैं कारपेंटर के पास जाऊँगा और उसको बोलूँगा कि भैया मुझे क्या करो, दो मीटर का डोर बना के दो, क्या बोलेगा कारपेंटर? लेके जाओ। मैंने क्या बोला कारपेंटर को कि मुझे दो मीटर का डोर बना के दो, तो दो मीटर का डोर बनेगा क्या? यस और नो? हम्म, देवेश, दो मीटर का डोर चाहिए, बनेगा क्या? नहीं, नहीं बनेगा। वरद, क्यों नहीं बनेगा बेटा? हाँ वेरी गुड। वो बोलेगा पागल है क्या, है ना, दो मीटर का कहीं पे डोर होता है क्या? ये तो हाइट बोल दी, विड्थ कितनी चाहिए, समझ रहे हो? वेरी गुड, करेक्ट है। मतलब मुझे डोर बनाने के लिए उस डोर की लेंथ बोल के काम नहीं चलेगा, उस डोर का एरिया कारपेंटर को बोलना पड़ेगा। तो एरिया क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी थोड़ी है। मैंने क्या किया, यहाँ पे एक बार लेंथ, एक बार लेंथ, या इसको हाइट बोलता हूं, H E I G H T, height into width. मैंने एक बार हाइट और एक बार विड्थ, ऐसे दो बार लेंथ को मेजर करके नई क्वांटिटी डिराइव कर दी, मेरे पास एरिया आ गया। समझ रहे सब लोग, मैंने एरिया इस क्वांटिटी को कैसे डिराइव किया?
Yes Shridhar very good, Varad excellent, yes correct answer बेटा। श्रवण सेवन फीट, ओके, तुम्हारे घर के डोर की साइज बोल दी। तेजस, देखो बेटा एरिया मैंने डिराइव कर दिया। कैसे डिराइव कर दिया? कुछ नया किया क्या मैंने? मैंने दो फंडामेंटल क्वांटिटीज उठा ली। कौन सी? एक ही दो बार उठा ली, चलता है ना, टू और मोर चाहिए। टू कौन सी है वो डिफाइन थोड़ी किया था। एक बार हाइट मतलब ऊपर की लेंथ, एक आड़वी लेंथ मेजर कर ली और मुझे डोर का एरिया बना। अब मुझे बोलो ये एरिया का यूनिट जो होगा वो क्या होगा? फिर से डिराइव्ड क्वांटिटी का यूनिट है, मतलब वो भी डिराइव्ड यूनिट होगा। हाइट का यूनिट मीटर, विड्थ का यूनिट मीटर, यानी इसका यूनिट बनेगा मीटर स्क्वायर। तो मेरे पास यहाँ पे डिराइव्ड क्वांटिटी भी आ गई, डिराइव्ड क्वांटिटी का डिराइव्ड यूनिट भी आ गया। है क्लियर सबको? एरिया का यूनिट क्या बन गया फिर? Metre square. Come on fast, है क्लियर? यस और नो? यस। अब मुझे बोलो, ठीक है, आवाज नहीं अटकी अब। चलो ऑडियो वीडियो क्लियर है कि एक बार कंफर्म करो। ऑडियो वीडियो क्लियर है? साउंड इज ऑडिबल और वीडियो भी ऑडिबल है और विजिबल है, है ना? यस। चलो, तो मैंने यहाँ पे एरिया इस क्वांटिटी को डिराइव कर लिया। अब मैं क्या कर रहा हूं, देखो आपको डायमेंशंस को मैं डिफाइन नहीं करके देता हूं, डायमेंशंस डायरेक्ट एक्सप्लेन करता हूं साइमल्टेनियसली। कैसे होगा कि यहाँ पे मैंने लेंथ को दो बार यूज किया था, इसलिए मैं यहाँ पे इस तरह का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन लिख दूंगा L2। अब L2 के ऊपर से आपको क्या समझ में आ गया? मैंने L2 लिख दिया और ये L2 लिखने से आपको क्या समझा बोलो? L2 लिखने से ये समझ में आ गया कि मैंने इस क्वांटिटी को डिराइव करने के लिए लेंथ को दो बार यूज किया है। L square, Rahul L square को छोड़ दो, क्या समझ में आ गया? L मैंने बोला था ना फंडामेंटल क्वांटिटी के साथ में उनका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन आता है, तो यहाँ पे लेंथ जो है दो बार मल्टीप्लाई की कीर्ति ऐसे बोल सकते हो, या फिर ऐसे हम एकदम सिंपल वे से बोलेंगे कि to derive area we have to use length twice. Clear? हाँ देवेश, एकदम प्रॉपर फॉर्मेट में आंसर है। To derive, to derive area we have to use length twice, ऐसे बोल सकते हैं। क्लियर है सबको? अब आगे बढ़ेंगे। सेम वे मुझे क्या करना है, वॉल्यूम कैलकुलेट करनी है। अब वॉल्यूम किसकी भी ले लो, घर के ऊपर टैंक बनाई है, टैंक में कितना वाटर स्टोर होगा उसकी वॉल्यूम चाहिए, वो बनेगी एलबीएच, या फिर स्पीयर की वॉल्यूम चाहिए वो बनेगी four by three pi R का क्यूब, है ना। तो अगर अपन टैंक की वॉल्यूम लेंगे तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, हाइट यानी length breadth into width, height, ऐसे length into breadth into H इनको यूज करते हैं। अब लेंथ मेजर कर ली मतलब एक्चुअल में लेंथ है, ब्रेड्थ मतलब भी लेंथ है, हाइट मतलब भी लेंथ है, यानी कि मैंने यहाँ पे क्या किया, लेंथ को तीन बार यूज किया, इसका मतलब इसका डिराइव्ड यूनिट क्या होगा, मीटर क्यूब होगा। हाँ कीर्ति करेक्ट है, very good, Devesh excellent, very good, Amrita अरे मेरे से फास्ट, इतने फास्ट। चलो इसका मतलब अगर मुझे इसके डायमेंशन चाहिए तो डायमेंशंस में क्या लिखूँगा मैं, एल थ्री लिखूँगा। एल थ्री का मतलब क्या हो गया, एल थ्री का मतलब हो गया लेंथ को तीन बार यूज किया। उसी तरह से मैं स्पीड को डिराइव करता हूँ। स्पीड का और वेलोसिटी का फॉर्मूला सेम है, एक में डिस्टेंस या फिर डिस्प्लेसमेंट, इतना चेंज होगा, ठीक है। फिर मैं डिस्टेंस बोलूं या फिर डिस्प्लेसमेंट बोलूं, अगर डिस्टेंस बोला तो स्पीड लेना है, डिस्प्लेसमेंट बोलूं तो वेलोसिटी लेना है। तो इसका फॉर्मूला बनेगा डिस्टेंस अपॉन टाइम या फिर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। अब मुझे बोलो डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब हमने लेंथ ली है एक बार, अपॉन डिनोमिनेटर में कौन है, टाइम, इसका मतलब मैंने टाइम लिया है, टी लिया है, कितने बार, एक बार। तो इसका यूनिट क्या बनेगा, लेंथ का यूनिट मीटर अपॉन टाइम का यूनिट सेकंड, ये सा यूनिट बन गया मीटर पर सेकंड। अब सिंबॉलिकली इसको कैसे लिखूँगा मैं, मैं क्या करूँगा, ये टी वन जो डिनोमिनेटर में था उसको न्यूमरेटर में लेके आऊँगा, तो ये बनेगा L one T minus one हो गया। एक्सेलेंट, वेरी गुड, देवेश का आंसर करेक्ट है, बाकी लोगों ने आंसर क्यों नहीं दिया आप समझा कि ये, ये L one T minus one कैसे लिखा, is that clear? चलो रोहन क्लियर है क्या, श्रीधर क्लियर है क्या, Vinay, Varad, Tanvi, Suhani, Siddhant, Shubham, excellent, very good, Rahul नहीं क्लियर हुआ, ओके फिर से बोलता हूँ। चलो राहुल क्या किया मैंने, सिंपली स्पीड या फिर वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है, distance upon time. Distance measure करेंगे मतलब हम क्या मेजर करेंगे, लेंथ मेजर करेंगे। कितनी बार लगी लेंथ, एक ही बार डिस्टेंस मतलब एक बार लेंथ लगी, इसलिए एल वन लिखा। डिनोमिनेटर में टाइम था, अब डिनोमिनेटर की टर्म जब अपन न्यूमरेटर में लेके आ रहे हैं तो हम पावर के साइन को रिवर्स करते हैं, इसलिए प्लस वन ऊपर जाके माइनस वन बना। राहुल is that clear? बाकी लोगों को क्लियर था? राहुल एक बार क्लियर दो। L one T minus one, okay हो गया। अब ये स्पीड थी, ये वेलोसिटी थी, इसके साथ में मैं अभी एक्सेलरेशन को लेके आता हूँ। तो एक्सेलरेशन क्या बनेगा, एक्सेलरेशन बनेगा वेलोसिटी अपॉन टाइम।
एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है change in velocity per unit time, लेकिन चेंज को मैं बस वेलोसिटी लिख रहा हूं, ठीक है। अब अमृता करेक्ट है बेटा आपका आंसर। वेलोसिटी का ऊपर मैंने फॉर्मूला लिखा था, क्या था देखो, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम था। देखो ये वेलोसिटी का फॉर्मूला है एंड डिनोमिनेटर में जो टाइम है मैं थोड़ा बाजू में लिखता हूं। मैंने क्या किया यहाँ पे समझ में आ गया क्या सब लोगों को? वेलोसिटी का फॉर्मूला थोड़ा सा अलग लिखा है बस, ये डिनोमिनेटर में टाइम था पहले से इसलिए उसको वैसे ही रहने दिया है। Is that clear? Displacement upon time into time, ये किसका फॉर्मूला हो गया? एक्सेलरेशन का। है क्लियर विनय? नहीं बेटा, चलो क्लियर है क्या? क्लियर है। अब देखो यहां पे मैंने डिस्प्लेसमेंट मेजर किया, डिस्प्लेसमेंट का मतलब कौन है? लेंथ है, यानी इसका यूनिट मुझे मिलेगा मीटर। डिनोमिनेटर में कौन है? टाइम इनटू टाइम, टाइम का यूनिट सेकंड, तो सेकंड इंटू सेकंड बनेगा सेकंड का स्क्वायर, यानी एक्सेलरेशन का यूनिट मुझे मिल गया मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। अब मुझे इसको सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करना है, तो मैंने यहाँ पे मीटर लिया था इसलिए लेंथ लिखूंगा एक बार, टाइम दो बार है डिनोमिनेटर में क्योंकि सेकंड का स्क्वायर है, एंड अगर ये टाइम को ऊपर लेके जाऊंगा तो ये बनेगा L one T minus two, ये बनेगा L one T minus two. Yes Kirti correct है। एक्सेलरेशन, हाँ अमृता करेक्ट है, वैसे भी आता है देवेश, वो भी फॉर्मूला है, ये बेसिक फॉर्मूला है। विनय बस माइनस टू कर लो उसको। तेजस क्या एक्सप्लेन करूं बेटा, फॉर्मूला पूरा एक्सप्लेन करूं वंस अगेन? रोहन ओके बेटा स्क्रीनशॉट ले लो, कोई इशू नहीं है, अंडरस्टूड, ओके ठीक है। चलो I know कि टाइम अप, आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, तो आज मैंने बस चार ही फॉर्मूले आपको इंट्रोड्यूस किए, नया कुछ भी नहीं है। कल ऐसे मैं और लिस्ट बना के दूंगा, फिर चार से चालीस बन जाएंगे, चालीस के चार सौ बन जाएंगे, वो धीरे धीरे हम लर्न करने वाले, उसका टेंशन मत लो। आज जो मैंने यहाँ पे लास्ट में इंट्रोड्यूस किया है, जो लास्ट में ये लिखा है लास्ट कॉलम में, इसी को बोला जाता है एज ए डायमेंशंस। अभी मैंने इसको डिफाइन नहीं किया है और क्या है वो इंट्रोड्यूस किए अभी ना, आपने डायमेंशंस कैलकुलेट कर लिए हैं। अब डायमेंशंस क्या है उसकी जो डेफिनेशन है वो मैं कल एक्सप्लेन करूंगा। फॉर्मेलिटी बची है, आपको तो डायमेंशंस कैलकुलेट करना आ गया है, नया कुछ भी नहीं करेंगे आप, सिर्फ ये चार फॉर्मूले हैं, उनको डिराइव करने का फॉर्मूला जो आपने मुझे बोला था उनके यूनिट को हमने डिराइव्ड यूनिट बोला, एंड यहाँ पे सिंबॉलिकली हमें समझ में आता है कि ये क्वांटिटी डिराइव करने के लिए कौन सी फंडामेंटल क्वांटिटी हम कितने टाइम यूज कर रहे थे, ठीक है। तो जो भी रिमेनिंग टर्म्स होगी, रिमेनिंग फॉर्मूले होंगे, वो हम कल के लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। कुछ फॉर्मूले जो है एट टू नाइन में एक्सप्लेनेशन सेशन में डिस्कस होने वाले हैं, आज की एसबीटी उसी के ऊपर रहेगी। सो रिमेनिंग पार्ट जो है will continue at eight to nine.